नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
वैक्सीन को लेकर पीएम मोदी ने बुलाई इमरजेंसी मीटिंग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अचानक vaccine deployment ecosystem against Covid 19 की समीक्षा बैठक बुलाई। इस बैठक में नीति आयोग, प्रिंसिपल साइंटिफिक वैज्ञानिक और अधिकारियों ने भाग लिया। बैठक में प्रधानमंत्री ने वैक्सीन बनाने वाले भारतीय निर्माताओं की प्रशंसा की। साथ ही उन्होंने कहा कि वैक्सीन बनाने के लिए जो भी काम कर रहे हैं उन्हें सरकारी समर्थन और सहायता जारी रहेगी और उनके लिए वे प्रतिबद्ध हैं। उन्होंने कहा कि दोनों सीरो सर्वे और परीक्षण का स्केल बढ़ाया जाए। धोनी के खराब प्रदर्शन से परेशान होकर जीवा को दी धमकी। टीम इंडिया के पूर्व कप्तान और चेन्नई सुपर किंग के कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी की पाँच साल की बेटी जीवा को धमकी देने वाला गुजरात से युवक ने रांची में गुरुवार को कहा कि वह धोनी का बहुत बड़ा फैन है। बचपन से वह धोनी को पसंद करता है। आईपीएल 2020 में सीएसके और धोनी के खराब प्रदर्शन से हताश होकर उसने सोशल मीडिया पर क्रिकेटर की बेटी के बारे में अपशब्द लिखे थे। स्कूलों में पुस्तक बांटने का हिसाब नहीं होगी जांच। झारखंड के 743 स्कूलों ने किताब वितरण की रिपोर्ट नहीं दी है। शिक्षा विभाग द्वारा मई में ही किताब वितरण का निर्देश जारी किया गया था। इसके बाद भी इन स्कूलों ने रिपोर्ट नहीं दी है। प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने इस संबंध में अब संबंधित जिलों के उपायुक्त को पत्र लिखकर कार्रवाई करने को कहा है। बता दें कि जिन 743 विद्यालयों में किताब का वितरण नहीं हुआ है उनमें से सबसे अधिक पलामू जिला है, जिसमें कि तिरानवे विद्यालय में किताब का वितरण नहीं हुआ है। वहीं गोड्डा के चौरासी, गुमला संतावन, लातेहार बावन व गिरिडीह में तैंतालीस स्कूलों में वितरण नहीं हुआ है। सरना कोड को लेकर चक्का जाम सफल रहा। झारखंड में सरना कोड लागू करने की मांग को लेकर केंद्रीय सरना समिति एवं अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद ने गुरुवार को एक दिवसीय चक्का जाम किया। चक्का जाम को लेकर सुबह से ही आदिवासी समुदाय के लोग सड़क पर उतरकर विरोध जताया। इस दौरान रांची के कोकर चौक से अल्बर्ट एक्का चौक तक चक्का जाम किया गया। बता दें कि दूसरी ओर सरना समिति के एक दिवसीय चक्का जाम को लेकर पुलिस प्रशासन काफी मुस्तैद दिखी। चौक चौराहे पर पुलिस की तैनाती रही। इधर सरना समिति के लोगों ने इस चक्का जाम को सफल बताया है। स्कूलों के पास आइसक्रीम बेचना गैर कानूनी। रांची जिला के सभी सरकारी और निजी अस्पताल के कैंपस और कैंपस के 50 मीटर की परिधि में चाउमीन, समोसा, पानीपुरी, कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम व फास्ट फूड व अन्य वसायुक्त खाद्य पदार्थ बेचने पर रांची जिला प्रशासन ने प्रतिबंध लगा दी है। बता दें कि इस आदेश में कहा गया है कि सभी स्कूल संचालक अपने मुख्य गेट पर इसका नोटिस चिपकाएंगे। इसके बाद भी अगर कोई ऐसा सामान की बिक्री करता है तो उन दुकानदारों के खिलाफ जिला प्रशासन कानूनी कार्रवाई करेगा।
दस वर्षों से एक जिले में जमे सिपाहियों का होगा तबादला। राज्य के सभी जिलों और शाखाओं में लगातार 10 साल से जमे सिपाहियों का तबादला किया जाएगा। राज्य पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों में 15 अक्टूबर 2020 को 10 साल या उससे अधिक समय पूरा करने वाले पुलिस कर्मियों की सूची मांगी है। डीआईजी कार्मिक ए विजयलक्ष्मी ने ऐसे सभी पुलिसकर्मियों की सूची 25 अक्टूबर तक सभी जिलों के एसपी से मांगी है। देवघर में बसपा ने निकाली रैली। देश में बढ़ रहे बलात्कार और हत्या की घटना के विरोध में बहुजन क्रांति मोर्चा ने गुरुवार को रैली निकाल कर प्रदर्शन किया। रैली में सम्मिलित लोग बलात्कारियों के लिए फांसी की मांग कर रहे थे। रैली अंबेडकर चौक से निकलकर टावर चौक पहुंचकर एक धरना का रूप लिया था, जहां बहुजन क्रांति के नेताओं ने मौजूद लोगों को संबोधित किया और बलात्कार हत्यारोपितों को फांसी देने की मांग की। शराब व्यवसायी हड़ताल पर। शराब में राजस्व वृद्धि किए जाने के विरुद्ध गुरुवार को शराब व्यवसायी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। बता दें कि कोरोना काल में शराब व्यवसायियों को सात प्रतिशत से बढ़ाकर नौ प्रतिशत किए जाने को लेकर शराब व्यवसायी आक्रोशित हैं। रक्तदान कई लोगों को दे सकता है नई जिंदगी, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि कोरोना जैसी महामारी के समय में हमारे और आपके द्वारा किया गया रक्तदान कई लोगों को नई जिंदगी दे सकता है। वर्तमान समय में रक्तदाताओं द्वारा किया जा रहा प्रयास बहुत ही सराहनीय है। महामारी के समय रक्तदान का महत्व बहुत बढ़ जाता है। मुख्यमंत्री ने ये बात गुरुवार को कांके रोड रांची स्थित मुख्यमंत्री आवास में रक्तदान करने के पश्चात कही। वर्तमान सरकार में विधि व्यवस्था चरमराई हुई है, अन्नपूर्णा देवी। वर्तमान हेमंत सरकार के कार्यकाल में राज्य की जनता काफी परेशान है। राज्य सरकार की विधि व्यवस्था बिल्कुल चरमराई हुई है। राज्य के मुखिया का ध्यान इस ओर नहीं है। hemant Soren को चुनाव में वोट लेना था तो अपने घोषणा पत्र में तरह तरह के लोक लुभावने वादे किया। राज्य की जनता यह जानना चाहती है कि नौ माह के कार्यकाल में हेमंत सरकार ने क्या किया। उक्त बातें प्रेस वार्ता आयोजित कर राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह कोडरमा सांसद अन्नपूर्णा देवी ने गुरुवार को कही। झारखंड में पाँच सौ तिरासी नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 219, जमशेदपुर छप्पन, बोकारो चौहत्तर, चतरा एक, देवघर सोलह, धनबाद तैंतालीस, दुमका आठ, गढ़वा चार, गिरिडीह आठ, गोड्डा पाँच, गुमला चार, हजारीबाग उन्नीस, जामताड़ा तीन, खूंटी लोहरदगा व कोडरमा से तेरह तेरह, लातेहार छः, पाकुड़ दो, पलामू पाँच, रामगढ़ ग्यारह, साहेबगंज सात, सरायकेला नौ, सिमडेगा से चौदह व पश्चिमी सिंहभूम से तीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या चौरानवे हजार नौ सौ बावन है, जबकि सतासी हजार दो सौ चालीस लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ उन्नीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या तिहत्तर लाख पैंसठ हजार पाँच सौ नौ है, जबकि चौंसठ लाख अड़तालीस हजार छः सौ अंठावन लोग स्वस्थ हुए और एक लाख बारह हजार एक सौ छियालीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस साठ हजार चार सौ उन्नीस मिले हैं, जबकि अड़सठ हजार दो सौ दो लोग स्वस्थ भी हुए हैं।
झारखंड में गुरुवार को आठ की मौत हुई है, जो बोकारो से चार व रांची से चार की मौत हुई है। गुरुवार को आठ सौ तिहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं। स्वस्थ हुए मरीज इस प्रकार हैं: बोकारो बत्तीस, चतरा व देवघर से सोलह सोलह, धनबाद बाईस, दुमका ग्यारह, जमशेदपुर एक सौ पैंतीस, गढ़वा पाँच, गिरिडीह इकतीस, गोड्डा ग्यारह, गुमला अठारह, हजारीबाग छत्तीस, जामताड़ा सात, खूंटी अठारह, कोडरमा इकतीस, लातेहार उन्नीस, लोहरदगा चार, पाकुड़ छः, रामगढ़ तेईस, रांची तीन सौ तिरपन, साहिबगंज नौ, सरायकेला व पश्चिमी सिंहभूम से पैंतीस पैंतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। रांची के सांसद संजय सेठ ने सीसीएल के सीएमडी पीएम प्रसाद के साथ बैठक कर खलारी के नागरिकों के जीवन स्तर में सुधार के लिए कई बिंदुओं पर विस्तार पूर्वक चर्चा की। सांसद के प्रेस प्रतिनिधि संजय पोद्दार ने गुरुवार को बताया कि बैठक में कांके विधायक समरी लाल सहित सीसीएल के कई अधिकारी उपस्थित थे। उन्होंने बताया कि बैठक में सांसद सेठ ने खलारी के लोगों को शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराने, वहां के लोगों को 24 घंटा बिजली उपलब्ध कराने, साथ ही वहां के नागरिक को स्वरोजगार के लिए योजनाबद्ध तरीके से काम कराने की बात कही है। धनबाद के कोविड 19 अस्पताल में गुरुवार की शाम पूर्ण निर्मित 30 बेड के आधुनिक आईसीयू, 40 बेड के नॉन आईसीयू तथा पाइपलाइन ऑक्सीजन सप्लाई प्लांट का उद्घाटन किया गया। इसका उद्घाटन उपायुक्त उमा शंकर सिंह, बीसीसीएल के सीएमडी गोपाल प्रसाद सिंह तथा नर्स सुनीता कुमारी ने संयुक्त रूप से किया। इसके अलावा आईसीयू का उद्घाटन अपर जिला दंडाधिकारी चंदन कुमार ने किया है। लोहरदगा में समेकित विकास को लेकर डीसी ने की बैठक। लोहरदगा उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो की अध्यक्षता में जिला में रहने वाले अति कमजोर जनजातीय समूह बहुल ग्रामों का समेकित विकास के लिए गुरुवार को बैठक हुई। बैठक में इन समूहों के लिए आवास योजना, पेयजल आपूर्ति, अभिसरण के माध्यम से पेंशन योजना के तहत छूटे हुए परिवार को आच्छादित करने, अभिसरण के माध्यम से डाकिया योजना के तहत छूटे हुए परिवार को आच्छादित करने, आजीविका के तहत बकरी पालन व सुगर पालन योजना दिए जाने, सोलर स्ट्रीट लाइट, अन्य बुनियादी संरचनाओं का सुदृढ़ीकरण किए जाने से संबंधित कार्ययोजना प्रस्ताव मांगे गए हैं। साहेबगंज जिला के बरहेट विधानसभा में नाबालिग के साथ गैंगरेप कर उसकी हत्या करने के विरोध में गुरुवार की संध्या को भारतीय जनता पार्टी के द्वारा निरसा स्थित पंडरा पार्टी कार्यालय से विधायक अर्पणा सेन गुप्त के नेतृत्व में कैंडल मार्च निकालकर विरोध प्रदर्शन किया गया। इस संबंध में विधायक अर्पणा सेन गुप्त ने गुरुवार को कहा कि इस तरह के घटना का भारतीय जनता पार्टी घोर विरोध करती है। उन्होंने राज्य की विधि व्यवस्था को अपंग जैसी स्थिति बना देने के लिए मुख्यमंत्री hemant Soren से इस्तीफा देने की भी मांग की है। देवघर डीसी ने की शिक्षा विभाग के कार्यों की समीक्षा। देवघर डीसी की अध्यक्षता में गुरुवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शिक्षा विभाग के द्वारा किए जा रहे कार्यों की समीक्षा की गई। इस संबंधित अधिकारियों को दिशा निर्देश दिया गया। मौके पर उपायुक्त कमलेश्वर प्रसाद सिंह ने बताया कि शिक्षकों को प्रोत्साहित किया गया था कि स्वैच्छिक रूप से आगे बढ़कर अपने विद्यालयों के पोषक क्षेत्र में मोहल्ला कॉलेज का संचालन करें, लेकिन बहुत सारे विद्यालयों के शिक्षक अभी भी मोहल्ला कॉलेज का संचालन नहीं कर रहे हैं।
डीआईजी ने किया गोड्डा जिला का दौरा। संथाल परगना के डीआईजी सुदर्शन मंडल ने गुरुवार को जिला के विभिन्न पुलिस निरीक्षक कार्यालयों का निरीक्षण किया। इस क्रम में उन्होंने फरार अपराधियों की गिरफ्तारी, अनुसंधान, चार्जशीट आदि मामलों की गहन छानबीन की एवं लंबित मामलों की समीक्षा के दौरान अनुसंधानकर्ता पदाधिकारियों को सख्त दिशा निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि हर हाल में सभी वारंट एवं फरार चल रहे अभियुक्त को अविलंब गिरफ्तार कर जेल भेजे। गोड्डा में राज्यपाल मुख्यमंत्री का पुतला फूका। गोड्डा जिला के लालमटिया थाना क्षेत्र के पहाड़पुर, तालझारी आदि गांव में गुरुवार को आदिवासी सेंगेल अभियान के कार्यकर्ताओं ने झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू, बाबूलाल मरांडी, अनिल सोरेन, दिनेश विलियम मरांडी आदि का पुतला दहन किया। इस संबंध में आदिवासी सेंगेल अभियान के जिला संयोजक मुन्ना सोरेन ने बताया कि उपरोक्त सभी नेता झारखंड में आदिवासी रिजर्व सीट से जीत दर्ज करने के बाद भी सरना धर्म का विरोध करते हैं। बिजली उपभोक्ताओं के घरों में अब स्मार्ट मीटर लगाने की तैयारी की जा रही है। दिसंबर से मीटर बदलने का काम शुरू हो जाएगा। चाईबासा के लोगों ने कोरोना संक्रमण से बचाव के डर से 30 लाख रुपए का विटामिन सी एवं मल्टीविटामिन की टैबलेट का सेवन कर चुके हैं। बंगाल से उड़ीसा जा रही पिकअप वैन कोलाबिरा में दुर्घटनाग्रस्त हुई, जिससे एक दर्जन से अधिक मजदूर घायल हो गए हैं। रामगढ़ में मवेशियों से लदा ट्रक जब्त कर दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि यह मामला रजरप्पा थाना क्षेत्र का है। पलामू जिला प्रशासन ने अवैध बालू के उठाव पर विशेष निगरानी रखने को दिशा निर्देश दिए हैं। झारखंड मंत्रिपरिषद की बैठक 16 अक्टूबर को अपराह्न चार बजे से झारखंड मंत्रालय में होगी। धन्यवाद।